नमस्कार, आप देख रहे हैं Jantantra tv, आपके साथ मैं हूं निदा अहमद।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ विशाल कालरा।
पाकिस्तान की नपाक हरकत हो या चीन की चलाकी हो,
बिल्कुल सेना के खिलाफ बयानबाजी हो या फिर देश में चल रही सियासत हो,
हर मुद्दे पर खुलकर अपनी बात रखते हैं एक मुखर आवाज।
All India anti terrorist front के चेयरमैन और राष्ट्रवादी सामाजिक कार्यकर्ता MS bitta,
जो महज आपको बता दें बहुत कम उम्र में ही राजनीति में आए और congress सेवा दल से जुड़ गए।
भगत सिंह को अपना आदर्श बनाया और पंजाब में बेअंत सिंह की सरकार में मंत्री भी रहे
और अब शहीद सैनिकों के परिवार वालों के लिए काम करते हैं।
देश से आतंकवाद के खात्मे के लिए जबरदस्त मुहिम चलाते हैं।
इनके समर्थकों का क्या कहना, दरअसल उनका यह कहना है कि आतंकवादी भी इनसे डरते हैं।
कई बार इन पर जानलेवा हमले हुए, लेकिन इसके बावजूद इनके हौसले में ना कमी आई, ना ही इनकी आवाज की धार कम हो पाई।
जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। और आज वही मुखर आवाज ms bitta साहब हमारे साथ यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका Jantantra tv पर।
वंदे मातरम, वंदे मातरम जी।
बिट्टा साहब, शुरुआत करते हैं और मेरा जो पहला सवाल है उसे हम स्क्रीन पर लेकर आते हैं। और पहला सवाल यह है, वो है मोदी की गारंटी से जुड़ा हुआ। आप देश की सुरक्षा पर बात करते हैं, आप आतंकवाद पर भी बात करते हैं, लेकिन आप सामाजिक मुद्दों पर भी जबरदस्त बात करते हैं। और देखिए, पहला सवाल, देश में इस वक्त मोदी की गारंटी चल रही है और दुनिया के नंबर वन नेता, कई सारे सर्वे आ चुके हैं, कई सारी रेटिंग एजेंसीज ने प्रधानमंत्री मोदी को नंबर वन नेता बताया है। सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा, देश कितने सुरक्षित हाथों में है और प्रधानमंत्री को लेकर बिट्टा साहब की राय क्या है?
देखो, मैं मंत्री भी रहा, मैं राजनीति में पुराना रहा। पहली बात तो राजनीति कहना मैं एक बड़ा गुनाह और पाप समझता हूँ। राजनीति को मैं अच्छा नहीं मानता। मैंने जितनी भी काम किया राष्ट्रवाद के ऊपर किए। शरीर के ऊपर अगर चौदह बार हमले सहे, सत्तर लोग मेरे साथ, मेरे जवान शहीद हुए, तो राष्ट्रवाद के नाम पे हुए। मैं इतना कह सकता हूं कि मैं बंद कमरों में जब जवानों की बॉडी जम्मू कश्मीर के अंदर या पूरे देश के अंदर हर गांव में हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाइयों के खून के तिरंगे झंडे में खून से लिपटी हुई आती थी, हम परिवारों की मदद करते थे और फिर बंद कमरों में रोते थे कि जब हम दुनिया से चले जाएंगे, बम्बों या गोलियों से चले जाएंगे, इन परिवारों को कौन देखेगा, इनकी आवाज़ कौन उठाएगा। हमें नहीं पता था, हमें मालूम नहीं था कि हमारे जीते जी भगवान श्री राम, गुरु महाराज, भोले शंकर, हर हर महादेव को हमें ऐसा कोई योद्धा देंगे हिंदुस्तान में, को ऐसा एक फरिश्ते के रूप में आएंगे तो 370 धारा भी हटा देंगे। ना दंगे हुए, ना फसाद हुए, ना गोली चली, ना बम चला। 75 साल की कैंसर की बीमारी को उखाड़ करके फेंक दिया जाएगा और पूरी दुनिया से कोई आवाज़ ही नहीं उठती। कश्मीर पाकिस्तान को अकेला छोड़ देते हैं। राम जन्मभूमि का निर्माण लाखों शहादतें हो चुकी, 500 साल, हजारों साल का वो इतिहास, राजनीतिक लोग उस पर गंदी राजनीति करते रहे। हमें नहीं पता था कि ना गोली चलेगी, ना बम चलेगा, ना फसाद होंगे, ना दंगे होंगे, ना फसाद होंगे, जय श्री राम होगा और वहाँ राम जन्मभूमि का निर्माण इतनी जल्दी होगा। हमें हमें इन चीज़ों को कभी सोचा नहीं था। और हमें मालूम है कि जब हमने शहीद परिवारों के लिए शुरुआत की थी तो हम क्या देते थे, जितनी समझ थी, जितनी सोच थी, जैसे हालात थे, एक सिलाई मशीन दे देते थे और फोटो खिंचा लेते थे और फोटो अखबार में आ जाती थी, लोग उसको मान लेते थे। और जब कारगिल के युद्ध में शहादत हुई, उन परिवारों को कोई पूछने वाला नहीं था। हमें याद है हमने पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट एनेक्सी और विज्ञान भवन में फंक्शन किया। जगजीत सिंह अरोड़ा 71 जंग के हीरो को पॉलिटिशियन हमने नहीं बुलाया, सब जवान जितने शहीद हुए उनकी फैमिली जितने तक मेरा रास्ता था बुलाया। मेरा ख्याल कि उस वक्त हमने दो दो तीन तीन चार चार लाख का चेक दिया होगा। हमको देख के फिर सरकारों ने आगे पहल की। हमें नहीं पता कि नरेंद्र मोदी जी आएंगे। पहली बात तो हमारे देश का कोई जवान अब शहीद नहीं होगा, ना हो, पर अगर देश के लिए निछावर होता है, 1 करोड़ रुपए की राशि, उनके बच्चों को नौकरी, स्टेट गवर्नमेंट 1 करोड़ अलग देगी, 2 करोड़ उनकी बेटियों की शादी, उनके फ्लैट, उनका शिक्षा, हमने सोचा नहीं था न।
उस वक्त जैसे आप बता रहे हैं कि मतलब नहीं सोचा था कि मोदी जी आएंगे, या उस वक्त ख्याल भी, भी नहीं था कि जब मोदी सरकार आएगी तो ये होगा।
जी। जी।
तो अब ऐसे में सवाल ये है, क्योंकि अब मोदी जी आ चुके हैं और वर्ल्ड लीडर बन चुके हैं, देश में अगर नंबर एक पर आता है किसी नेता का नाम, किसी लीडर का, तो प्रधानमंत्री मोदी का आता है।
जी। जी। जी।
अब मोदी की गारंटी को ms bitta कैसे देखते हैं?
देखो, मैं बीजेपी से तो नहीं हूँ, मेरे लिए तो प्रथम राष्ट्र है।
हम्म हम्म
मैं तो बम्बों से बार बार मर चुका, अपने सामने जवानों को फिर उड़ता, मैं तो बोनस हूँ, मैं तो मर चुका हूँ, है ना।
बिल्कुल।
मुझे को Politics से को लेना देना नहीं। मैं तो ये चाहता हूँ कि हमारे जीते जी किसी जवान की शहादत ना हो, हमारा जीते जी हमारा हिंदुस्तान विश्व गुरु बने, जो कभी सोने की चिड़िया कहा जाता था।
हम्म
सोने की चिड़िया क्यों बदला? कभी अंग्रेज आए, कभी मुगल आए, कभी यहाँ गंदी राजनीति हुई, कभी हिंदू मुसलमान सिख ईसाई फसाद हुए। वो सोने की चिड़िया तो कहा जाता था क्योंकि यहाँ था ही सोना।
हिंदुस्तान एक खजाना था, तभी तो मुगल आते थे, तभी तो अंग्रेज आते थे। कोई अमेरिका में क्यों नहीं चले जाता था, कोई कहीं और क्यों नहीं चले, हिंदुस्तान में क्यों आते थे?
हम्म।
आज जिस स्थिति पे हम खड़े हैं, जिस तरीके से नरेंद्र मोदी जी और उनकी पूरी टीम, जहां अजीत डोभाल, जहां फॉरेन मिनिस्टर श्री जयशंकर, जो हमने कभी नहीं सोचा था कि कोई ब्यूरोक्रेट को आईपीएस को आईएएस, उसको फटाफट उठा के इंडियन फॉरेन सर्विस जग, जगजीत पुरी को अर्बन
हम्म।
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 डेवलपमेंट मिनिस्टर बना देंगे और पूरा पार्लियामेंट दो साल में खड़ा कर देंगे। हमें नहीं पता था कि कोई इंडियन फॉरेन सर्विस का सेक्रेटरी को फॉरेन मिनिस्टर बना देंगे और पूरी दुनिया के अंदर हिंदुस्तान की फॉरेन पॉलिसी को मजबूत कर देगा।
हम्म।
हमें नहीं मालूम था कि हिंदुस्तान की फोर्सेस को एक करके उनके रावत जैसे को एक कप्तान बना देंगे और नेवी, एयरफोर्स, मिलिट्री को इतना खड़ा कर देंगे। तो मेरे कहने का मतलब है, मोदी जी को मैं ये नहीं कह सकता कि वो लीडर हैं, मोदी जी को ये नहीं कह सकता कि वो उनका कोई सोच है कि मैं अगली बार प्राइम मिनिस्टर बनूं।
हम्म। हम्म।
नहीं, उनकी जरूरत हिंदुस्तान को है, उनकी जरूरत हमारे हिंदुस्तान के जो हमारे बच्चे आने वाले टाइम पे उनका फ्यूचर है, उनको उनकी जरूरत है।
हम्म।
आम आदमी को आज नरेंद्र मोदी जी की जरूरत है।
हम्म।
हम तो सुबह उठ के भगवान के आगे जब मंदिर में कहीं जाते हैं दुआ करते हैं, भगवान हमारी बची हुई बोनस की जिंदगी भी ले लेना, हमारी उम्र भी उनको दे देना, क्योंकि हमारे लिए प्रथम राष्ट्र है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
हमारे लिए बीजेपी या मोदी मकसद नहीं है, हमारा मकसद है प्रथम राष्ट्र और उसकी रक्षा करने वाला इतिहास आपके सामने है।
हम्म।
आप देख लो you, Ukraine और रशिया की जंग, ऊपर से गोलियां, बम, रॉकेट लॉन्चर, और कहा गया जिस बच्चे के हाथ में तिरंगा होगा उस पर गोली नहीं चलेगी।
हम्म।
हमारा दुश्मन देश पाकिस्तान, उसके बच्चे तिरंगा पकड़ लेते और माँ बाप कहते अगर मोदी जी ना होते, हिंदुस्तान का तिरंगा झंडा ना होता, हमारे बच्चे जिंदा वापस ना आते।
तो ऐसे वक्त में भी जब दूसरे कंट्री हमारे देश की तरफ देखते हैं, भारत की तरफ देखते हैं, तो आज ये कहने में गर्व महसूस होता है कि आज हम इतने ताकतवर हैं कि, और सबसे बड़ी बात ये कि इतना ताकतवर लीडर हमारे साथ खड़ा है कि उसके नाम की गूंज विदेशों में भी सुनाई देती है। इसलिए मोदी की गारंटी की बात आपसे हमने की, क्योंकि बीजेपी खुद इस बात को कह रही है।
देखो, आज आप कोई भी छोटी से छोटी चीज जिससे हमारा हिंदुस्तान चलता है, छोटी से छोटी चीज आप देखते हैं, उस हर चीज के ऊपर नरेंद्र मोदी जी की खुद की निगाह है, छोटी छोटी चीज के ऊपर। कहाँ छोटी चीज टॉयलेट, कोई छोटी बात थोड़ा है, हम तो छोटी कहते हैं ना, कहाँ से कहाँ गांव में सड़कें पहुंचा दी, कितने रास्ते अच्छे बना दिए गए, कहाँ हमारे जवान कितनी मुश्किल से बॉर्डर पे जाते थे, कड़क सर्दी में टूटे हुए पे, सामने चाइना खड़ा है, सामने जंग खड़ी है।
बिल्कुल।
आज टर्मिनल बना दिए जगह जगह, मतलब छोटी छोटी चीजों का निर्माण कर दिया। पहले सड़कों का निर्माण कहाँ था, मैं पूछना चाहता हूं।
सही बात, विकसित भारत की तरफ ऐसे ही नहीं बढ़ रहे हम।
अब ऑपोजिशन पार्टियां, बिल्कुल ऑपोजिशन पार्टियां सवाल उठाएंगी, क्योंकि किया ही किसी ने कुछ नहीं। हम भी तो सरकारों में मंत्री थे, हम भी तो यूथ congress के प्रेसिडेंट थे, हमने तो नरसिम्हा राव जी को देखा, उनकी सोच नरेंद्र मोदी जी की तरह थी, उनकी उम्र होती छोटी तो और अच्छा कर जाते, पर उन्होंने मनमोहन सिंह को उस वक्त लाए, इसलिए लाए, एक फाइनेंस डिपार्टमेंट से निकल के फाइनेंस मिनिस्टर बना दिया, क्योंकि देश गिरवी रखा जा चुका था, हमारा देश का सोना सारा गिरवी रखा जा चुका था। कितनी शर्म की बात है, आज हमारे डॉलर, आज हमारा हिंदुस्तान, हम कभी सोच नहीं सकते थे कि हमारा देश गिरवी रखा जा चुका था।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि हमारी पॉलिटिकल विल कमजोर थी, हमारे स्वार्थ थे। हमने ये चुनाव जीता, अपना आदमी फलाने ग्रुप का, इसको फाइनेंस मिनिस्टर बना दिया, इसको फॉरेन मिनिस्टर बना दिया, उसको। आज काबिलियत के लोगों को हर जगह पे लगाया गया। यही कारण है सबसे बड़ा, मोदी जी दुनिया घूमते हैं और वो अपना काम करते हैं।
आपने बदली हुई राजनीति की बात की, लेकिन इस देश में ऐसे ऐसे मुद्दों पर राजनीति हुई है। राम के देश में राम पर इतनी राजनीति, अब जब भगवान राम का इतना भव्य मंदिर और उसकी प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है, आपको लगता है कि इसके बाद इस मुद्दे पर हो रही राजनीति कम से कम खत्म हो जाएगी?
मैं मैं देखो, मैं उस वक्त congress में था, मुझे याद है कि मैं कई वर्ष पहले, आज 20 साल पूरे हो गए शायद, मैं बालाजी मेहंदीपुर, मुझे मेरा कोई दोस्त ले गया मत्था टिकाने के लिए। मैं आज क्लियर बात, आपने बुलाया इतनी मेहनत से, तो मैं दिल की बात करूंगा।
हम्म।
मैं ये सोच के नहीं गया था कि मैं आपके चरणों में क्यों आया हूँ। बड़ा शक्तिशाली मंदिर है बालाजी मेहंदीपुर, जयपुर के बाद। मैं मत्था टेक रहा था तो मेरी आंखों में आंसू आ गए, मैं रोने लग गया। मेरा दोस्त कहता यार रो रहे, मैं कोई बात नहीं, आरती चल रही थी। मेरे मन में विचार आया, उस दिन sonia gandhi जी ने प्राइम मिनिस्टर बनना था, अब्दुल कलाम के राष्ट्रपति भवन गए थे, पहली बार बता रहा हूँ। मेरा उससे कोई, sonia gandhi जी से कोई विरोध नहीं है, मेरे लिए प्रथम राष्ट्र है, कांग्रेसी बाद में, सरदार बाद में, पहले मेरा धर्म भारत माँ, मेरी जात वंदे मातरम। मैंने हनुमान जी से एक सवाल किया, मैं कहा हनुमान जी कितनी कुर्बानियों से देश आज़ाद हुआ है, यहाँ की संस्कृति है, यहाँ कृष्ण भगवान है, यहाँ गुरु गोविंद सिंह जी है, यहाँ भोले शंकर है, यहाँ जय श्री राम है, यहाँ विष्णु भगवान है। अब ये इतिहासों को कौन समझे, इस देश की संस्कृति को कौन समझे। हम वंदे मातरम भारत माता की जय बोलने वाले, अब गुड मॉर्निंग गुड नाइट हम नहीं बोल पाएंगे। हे भगवान कृपा करना कि हमारा, हाँ, हमारा जो देश सुरक्षित हाथों में जाए, जो हमारे देश की संस्कृति कल्चर को समझ पाए।
यही कल्चर, यही स्टैंडर्ड और यही स्टेटस अब हमारा हो गया है। <laughs> हम्म। समझ पाए।
हमारा sonia gandhi जी विरोध नहीं था हनुमान जी के चरणों में। तो मैं जैसे आरती खत्म हुई, मैं गाड़ी में बैठा, मुझे वो याद है राम जी की आपने बात शुरुआत की, मैं कहा मेरे दो दोस्त थे, मैं कहा रेडियो लगाओ, रेडियो लगा, उन्हें रेडियो में आवाज़ आई कि डॉक्टर मनमोहन सिंह हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर होंगे।
ठीक है।
मैंने वही कहा, मैं कहा हे भगवान हनुमान जी, जितनी देर मेरा जीवन है बम्बों से बचा हुआ, मुझे चलने के लायक रखना, मैं हर महीने आपके चरणों में शनि या मंगल को हाजिरी भरूंगा। भरने लग गया, भरने लग गया तो हनुमान चालीसा पढ़ने लग गया, घर में मंदिर भी बन गया, दर्शनों में चला गया। एक दिन आवाज़ आई चैनलों के अंदर, अखबारों के अंदर कि राम सेतु तो है ही नहीं। मैं कहा राम सेतु, राम सेतु टूट जाएगा। मैं हनुमान चालीसा पढ़ते पढ़ते इतना मुझे याद है, जय गुरु, गुरु जी के नाम के एक शब्द था, मुझे है गुरु नाम सागर। मैं कहा हनुमान जी, राम जी आपके साथ पॉलिटिक्स नहीं करूंगा, जहाँ तो राम सेतु टूटने नहीं दूंगा, टूटो ते बम्बों से बचा हुआ शरीर का हिस्सा राम सेतु में आपके चरणों में दे दूंगा, और मैं तुम्हारे मंदिरों में कभी नहीं जाऊंगा, राजनीति नहीं करूंगा। चला गया उन्हीं दोस्तों के साथ। कौन मेरे दोस्त थे? नोएडा के अंदर रेडिसन होटल के मालिक एमबीडी ग्रुप वाले आज नहीं रहे, मल्होत्रा साहब, वो मेरे साथ एक और चले गया।
अच्छा,
वहाँ राम सेतु इक्कीस तीर्थ स्थानों का जो कुएं होते हैं उनका स्नान करके, समुद्र में स्नान करके कह दिया जिस दिन राम सेतु टूटेगा अपना शरीर का हिस्सा दे दूंगा। तो कृपा उसकी। और एक साल सोया नहीं कि मौत कैसे आएगी, मौत से तो हमारी पुरानी यारी, राजनीति ने मौत आएगी कैसे?
ऐसे ही थोड़े ही ना निडर आपको कहा जाता है।
नहीं आए।
<laughs>
एक दिन ऐसा आया, सरकार बनी और न्यूज आई कि राम सेतु नहीं टूटे टूटेगा, बोलो जय श्री राम। और मेरी जीवन बच गया। आज अगर मैं जीवन मेरा बचा है, नरेंद्र मोदी जी अगर फैसला ना करते, नितिन गडकरी अगर फैसला ना करते राम सेतु का, तो बिट्टे ने अपना शरीर दे दिया था। अरे जाना तो बम्बो गोलियों से भी था, अगर राम के चरणों में जीवन चले जाता तो और मेरे से इतनी बड़ी क्या होती, पर हो गया, ठीक हो गया। तो सवाल सबसे बड़ा ये है, अगर राम जी के ऊपर कोई पॉलिटिक्स कर दे, इतना कुछ होने के बाद, अप्रिशिएट करने के बाद, अरे मोदी जी कमाल कर दिया आपने। आपको याद होगा जब सर्जिकल ऑपरेशन हुआ, याद है पुलवामा में, नरेंद्र मोदी जी कहाँ थे?
बिल्कुल।
वाराणसी के अंदर गंगा जी के ऊपर ऐसे स्नान। एक तो सिंघम पिक्चर देखी होगी अजय देवगन, है डुप्लीकेट काम, एक ये ऐसे जब निकले, मैं कहा कुछ ना कुछ होगा।
हम्म
अगले दिन सर्जिकल ऑपरेशन, और 500 आतंकवादियों को तबाह करके सवा करके आगे।
तो अभी
इसको कहते हैं हिंदुस्तान का वो महान योद्धा।
बिल्कुल, तो दरअसल जब सर आप आने वाले थे तो आपके हमने कमिंग अप चलाए ढेर सारे, और आपके मतलब कमिंग अप में हमने अपने जो ऑडियंस थे, हमारे दर्शक थे Jantantra tv को, उनको बताया कि आप आने वाले हैं, और तब से ही हमारे जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है अलग अलग, उन पर ढेर सारे सवाल आने लगे कि भाई हमारी तरफ से ये पूछिएगा, हमारी तरफ से ये पूछिएगा।
नहीं पूछे।
अब जनता की तरफ से तीसरा सवाल टीवी स्क्रीन पर जो जनता जानना चाहती है आपसे, वो ये कि आने वाले दो हज़ार चौबीस के इलेक्शन में क्या बीजेपी अपने पिछले रिकॉर्ड को तोड़ने जा रही है, इसको आप कैसे देख रहे हैं?
देखो जी, मुझे बीजेपी से कोई मतलब नहीं, मुझे मोदी जी को मतलब नहीं, मुझे प्रथम राष्ट्र मतलब है।
हम्म हम्म
अब ये हिंदुस्तान के लोगों ने दुनिया में बैठे हुए सच्चे भारतीय ने अपने रिश्तेदार को कहना है, हमें ना बीजेपी को वोट डालनी ना मोदी को, वो हमने प्रथम राष्ट्र को वोट डालनी है।
प्रथम राष्ट्र कौन है? प्रथम राष्ट्र के लिए किसने, नहीं मैं बताता हूं, प्रथम राष्ट्र के लिए किसने काम किया है?
तो राष्ट्र राष्ट्र के लिहाज से ms bitta किसकी तरफ है? <laughs> हाँ।
राम जन्मभूमि का निर्माण किसने किया? कॉरिडोर का कैसे वहां बन गया अपना वाराणसी के अंदर?
हम्म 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 देखिए आप घुमा फिरा करके जवाब देना, हमने सीधा सीधा पूछ लिया चौबीस में बीजेपी।
तीन नहीं नहीं मैं मैं बता, तीन सौ सत्तर धारा किसने हटाई?
हम्म हम्म
हजारों जवानों की शहादत होती थी, कोई गांव खाली नहीं जाता था राजस्थान पंजाब के अंदर। आप मुझे बताइए, तिरंगे झंडे का अपमान होते हुए बता दीजिए कहीं हुआ है तो।
बिल्कुल।
तो इसलिए प्रथम राष्ट्र की रक्षा करने वाला तो नरेंद्र मोदी या बीजेपी से तो मेरा मतलब कोई नहीं, मुझे तो प्रथम राष्ट्र है।
लेकिन आप जब प्रथम राष्ट्र कह रहे हैं, जिस तरीके का समर्थन मिल रहा है बीजेपी को, आपको लगता है सवाल यही था कि बिट्टा साहब बता दें कि क्या रिकॉर्ड पुराना भी टूट जाएगा क्या?
मैं फिर कह रहा हूं, मैं बीजेपी नहीं नहीं, मेरी मेरी बात सुनो, मैं तो बीजे, आप बार बार बीजेपी कह रहे हैं, प्रथम राष्ट्र की रक्षा कभी सोनिया, कभी इंदिरा गांधी ने भी की, की थी। क्या कहा था अटल बिहारी वाजपेयी जी ने, आप देख लीजिए पार्लियामेंट के कहा था, ये योद्धा है, ये दूसरी झांसी की रानी है। इंदिरा गांधी को कहा था जब इकहत्तर की जंग हुई, जब पाकिस्तान के छक्के छुड़ाए थे, ठीक। तो आज किसी को कहने में क्या दिक्कत है? देखो मुझे जो लगता है, आज से अगर आप ये कहें चुनाव के लिए, अगर मध्य प्रदेश, पहली बात तो चुनाव में मैं पढ़ता नहीं, पर मैं फिर भी आपने शुरू की बता देता हूं, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, आंध्रा का तो मुझे पता नहीं, इन तीन स्टेटों में ये कहते थे कि इस बार बीजेपी को धक्का लगेगा
हम्म
हम्म हम्म हम्म
और आखिर में थोड़ा मध्य प्रदेश में तो बिल्कुल लगेगा,
हम्म
हम्म
और राजस्थान में पहले congress आ गई थी, फिर बराबर की लड़ाई हुई, छत्तीसगढ़ में भी बीजेपी को धक्का लगेगा।
हम्म हम्म
अब मुझे एक चीज बताइए, अब जनता ने वोट डाला, जनता ने राम जी को वोट डाला, जनता ने प्रथम राष्ट्र को वोट डाला, जनता ने, आम पब्लिक ने 370 धारा को लेके 75 साल की कैंसर की बीमारी को जो उखाड़ दिया, जवानों को रोज शहादत होती थी, पत्थर फेंके जाते थे, तिरंगे झंडे को पैरों में रोता जाता था, लोगों को अपमान सहन नहीं हुआ। लोगों ने कहा हम मर सकते हैं, राष्ट्र के लिए तिरंगे झंडे का अपमान सहन नहीं कर सकते, हम रोज जवानों की बॉडी तिरंगे झंडे में लिपटी हुई हमारे घर के आगे से निकले, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारे जवानों पे रोज पत्थर फेंके जाएंगे, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम रोज पाकिस्तान, दाऊद इब्राहिम जैसे लोगों की चैनलों में न्यूज चलेगी और फरोती इकट्ठी होगी, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो लोगों ने प्रथम राष्ट्र को वोट दिया ना, मोदी जी को थोड़ा वोट दिया, बीजेपी को थोड़ा दिया, जिन्होंने किया वो प्रथम राष्ट्र के लिए लोगों ने वोट दे दिया। और अब अब जो मुझे लग रहा है, अब जो मुझे लग रहा है, अब जो देश की पूरे हिंदुस्तान की स्थिति है, अब जहां तमिलनाडु, नॉर्थ, सब जगह पे अब लोगों को कहने की जरूरत नहीं, उन्होंने करके दिखाया और जो करके दिखाया है वो दोबारा जीतने के लिए करके नहीं दिखाया, वो समाज के लिए, राष्ट्र के लिए करके दिखाया।
मतलब आप ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर हम्म। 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 हम्म।
अब लोग अपना फैसला
मतलब अगर congress पार्टी भी हम्म।
बिट्टा साहब, आप प्रथम राष्ट्र की बात करते हैं तो इसी बात पर जो है हम अगला सवाल स्क्रीन पर लेकर आते हैं, क्योंकि जो विपक्षी गठबंधन है उसने तो अपने नाम में ही राष्ट्र के नाम को शामिल कर लिया है, इंडिया गठबंधन बना दिया है congress पार्टी
हाँ।
हम्म।
ने बाकी सारे दलों के साथ मिलकर।
चलो जी, आपा अपन
इस इंडिया गठबंधन, अब आप प्रथम राष्ट्र की बात करते हैं, इन्होंने अपने नाम में ही रख लिया इंडिया, अब क्या कहेंगे इनके बारे में?
देखो जी, मेरी बात सुनो, इंडिया लफ्ज, हिंदुस्तान लफ्ज, भारत माँ लफ्ज, ये कोई छोटा सा लफ्ज है। अब मुझे अगर आप ये कह दें कि मैं देशभक्त हूं, मैं हजारों बार मर के इस दोबारा इस धरती पे जन्म ले लूं, मैं भारत, मैं देशभक्त नहीं हो सकता।
हम्म।
ये वो धरती है। इंडिया, इंडिया नाम लेकर के आप लोगों को कर देंगे, वो वक्त बदल गए। अच्छा चलो इंडिया की बात कर लेते हैं। आपने कहा इसमें नाम बताइए, राष्ट्र के लिए किसी ने क्या किया मुझे बता दीजिए। मेरे बुजुर्गों ने ये किया था, मैं मानने को तैयार नहीं। मैंने क्या किया, मैं उसका सवाल है मेरा।
वो यही कहते हैं, वो जिन्होंने ये बनाया गठबंधन, वो यही कहते हैं कि हमारे बुजुर्गों ने तो कुर्बानी दी।
नहीं, अब खड़गड़े जी के मैं खिलाफ नहीं हूं, मैं राजनीति बात करना नहीं चाहता था, पर आपने शुरू कर दी।
हाँ। हम्म। हम्म। आपकी ये बात बहुत अच्छी लग रही है कि आप हर बात पे कह रहे हैं मैं राजनीति नहीं करना चाहता, लेकिन फिर भी आप आपने कहा तो मैं इसलिए कह रहा हूँ।
फर्ज करो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर की बात कर दी, नहीं कह दिया, सवाल का जवाब देना पड़ेगा, प्रथम राष्ट्र का सवाल है भाई।
हाँ हाँ हाँ। हाँ।
अब खड़गड़े जी हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री क्या फॉरेन पॉलिसी को जानते हैं क्या? डिफेंस पॉलिसी को जानते हैं क्या? क्या किसी शहीद परिवार के पास जितने भी लोग हैं, अगर किसी शहीद परिवार के घर में गए हो तो मैं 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 सिर झुका के उनके चरण छूंगा, शहीद परिवार के।
वो तो ये कहते हैं हमारे परिवार के लोग शहीद हुए हैं।
अरे foreign policy, defence policy, Pakistan, terrorism, ISI, पूरी दुनिया के, अरे अमेरिका की बात अगर आज कहें, आज कितने साल पहले हिंदुस्तान की पॉलिटिकल पार्टी ने अमेरिका गवर्नमेंट से बात करके नरेंद्र मोदी जी की एंट्री बंद की या नहीं की, बताइए। आज वही लाल कारपेट से स्वागत करता है, आज ऑस्ट्रेलिया, आज पूरा दुनिया उनको करती है, क्योंकि उन्होंने कुछ किया है तो पहले क्यों नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ?
हम्म। आज तो बुलाते हैं, पूछते हैं कि आप कब आएंगे।
अरे इंडिया नाम लिख लो, भारत नाम लिख लो, अपने आप को कहो मैं देशभक्त हूं तो लोग मान लेंगे, लोग देख रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अरे राम जन्मभूमि का निर्माण पहले क्यों नहीं हुआ?
हम्म।
मैं सवाल पूछना चाहता हूं, तीन सौ सत्तर धारा पहले क्यों नहीं हटी?
हम्म।
हमारी डिफेंस पॉलिसी पहले क्यों नहीं मजबूत हुई?
हम्म।
क्यों बोफर्स जैसे बाहर से प्लेन आते थे, आज यहां क्यों बन रहे हैं?
हम्म।
हथियार यहां क्यों बन रहे हैं?
ठीक है।
आने वाली जनरेशनें जो भी पॉलिटिकल पार्टियां रही उनको सवाल पूछेंगी।
हाँ। हम्म।
हमारे जवानों की जो शहादतें हुई उसके जिम्मेदार आप हो।
ठीक है, आप हम्म
आज क्यों नहीं, पहले क्यों थी?
ठीक है, आपने 370 का जिक्र किया है यहाँ पर, तो 370 को लेकर के भी हमारे जनता ने सवाल जो है वो आपके लिए भेजा है और दरअसल जो जनता है वो ये जानना चाहती है आपसे 370 को लेकर के कि कश्मीर से धारा 370 हटी, उसको आप केंद्र सरकार की कितनी बड़ी सफलता मानते हैं?
इस इस सवाल के साथ कुछ और भी मैं जोड़ देता हूं। सफलता तो है, आपने कहा कि पिछहत्तर साल का जो कैंसर था उसे हटा दिया, लेकिन सवाल यह है कि ये इतना मुश्किल काम क्यों था जो आपने जिक्र किया कि पहले क्यों नहीं हो पाया, और उसे लेकर जो डर थे मन में कि तिरंगा उठाने वाला कोई नहीं बचेगा,
हम्म हम्म हम्म
देखो
ये सारे बयान आते थे ना कश्मीर से,
खून की नदियां बहेंगी।
देखो दो बात देखो, हम पंडित जवाहरलाल नेहरू जी हमारे लीडर थे, उन्होंने अपने टाइम पे जितना काम किया अच्छा किया।
हाँ।
मैं एक बात कहता हूं, अगर सरदार पटेल जी के काम में दखल अंदाजी ना की होती, जिस तरीके से बड़े बड़े राजे महाराजे, आंध्र प्रदेश हो या पूरा पंजाब हो या पूरे सबकी रियासतों को या गुजरात हो, खत्म कर दिया, वो अपना हिंदुस्तान एक आजाद। अगर कश्मीर के अंदर फ्री हैंड दिया होता, सरदार पटेल जी के हाथ में दिया होता, दखल अंदाजी ना की, ऑक्यूपाई कश्मीर हमारे पास होता। हाँ नहीं, दोस्ती यारी, देखो एक बात सुनिए, जहां प्रथम राष्ट्र आ जाए वहां दोस्ती यारी नहीं होती।
क्यों नहीं दिया फ्री हैंड, क्या डर था?
और नरेंद्र मोदी जी का एक मैं चीज देखता हूं, मैं उनके नजदीक नहीं हूं, ना मैं मिला हूं कभी, वो जहां प्रथम राष्ट्र का सवाल आ जाए उनकी यहां आंखें होती है, इनकार होता है।
हम्म हम्म हम्म
जहां राष्ट्र के नाम पे दोस्ती को जोड़ दो और दोस्तों खुश करना तो राष्ट्र कहां कमजोर हो। आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा।
हम्म
अब हुआ, पहले क्यों नहीं हुआ? हमारी पॉलिटिकल विल नहीं थी, हम पॉलिटिकल पार्टियों को खुश किया करते थे।
हम्म
हम खुश करते करते अपने देश को कहां ले गए। और फर्ज करो भगवान अगर नरेंद्र मोदी जी को ना भेजता, मेरे कांग्रेसी भाई या दूसरी बुरा ना मनाए, मैं जो सच्ची है वो कह रहा हूं, कभी राजनीति में ना आया ना कभी आऊंगा।
हम्म
अगर वो ना आते तो भगवान की कृपा से आज हमारा देश कहां खड़ा होता, आज चाइना कितना हिस्सा हमारे देश का ले जाता। आज पाकिस्तान का नाम बता दीजिए मुझे, पाकिस्तान का नाम किस चैनल में देखते हैं? दाऊद इब्राहिम खत्म हो गया, बड़े बड़े मशहूर पर केड़े केड़े कौन से टेररिस्ट खत्म हो गए। आज पाकिस्तान हमारे से लड़ने के काबिल ही नहीं रहा।
हम्म
तो पहले आज हमारे जवानों के टुकड़े कर करके भेज देते हैं और हमारे नेता उनसे बात करते थे।
लेकिन 370 हटने के बाद भी जनता जो सवाल पूछ रही है वो इसलिए पूछ रही है कि 370 हटने के बाद भी वहां आतंकवादी गतिविधियां तो अभी भी हो रही हैं।
मैं मैं बताता हूं
वहां अभी पिछले हफ्ते हमने देखा कि हमारे जवानों को शहीद किया गया, पुलिसकर्मी की टीम पर हमला हुआ।
बड़ा आ, देखो आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा, जनता को पूछने का अधिकार है।
हम्म हम्म
मुझे एक चीज बताइए, सत्तर पचहत्तर साल की कैंसर की बीमारी, मैं तो उन शहीदों के परिवारों में रहा।
हम्म हम्म
अब इतना बड़ा देश, इतने बड़े बॉर्डर, जंगल एरिया, पाकिस्तान कोशिश तो करता है ना, पहले वाली स्थिति तो नहीं। जैसे इन्होंने सवाल किया तिरंगे झंडे का, महबूबा क्या कहती थी, फारूक अब्दुल्ला क्या कहता था, अगर तिरंगा झंडा लहराया तो कश्मीर पाकिस्तान में होगा, हिंदुस्तान में।
हम्म। हम्म। हाँ, वो यही कहते थे। हाँ, हाँ। हाँ, बिल्कुल।
आज मुझे बताइए पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी, आज नहीं, आज सबसे ज्यादा टूरिस्ट कश्मीर में जा रहे हैं और कश्मीर का आम अवाम, मेरा मुस्लिम भाई खुश है, कहते अरे हमारा रोजगार दुनिया पूरे देश से सबसे ज्यादा अगर अच्छा कारोबार टूरिज्म का चल रहा है वो आज कश्मीर के चल रहा है।
फारूक अब्दुल्ला कहते थे खून की नदियां बहेंगी अगर। हाँ। हम्म। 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 हाँ। हम्म। हम्म।
क्यों?
हम्म।
अब ये वारदातें होंगी, अभी पाकिस्तान कोशिश करेगा, पर आप ये नहीं कह सकते कि अभी भी हो रहा है।
हम्म।
अरे इतने पचहत्तर साल की कैंसर की बीमारी को उखाड़ करके फेंकना अभी वक्त लगेगा, क्योंकि पीछे इसके पाकिस्तान है, पीछे इसके चाइना है।
हम्म। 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 हम्म।
उनकी पूरी कोशिश है कि हिंदुस्तान जो इकोनॉमिकली बहुत आगे बढ़ चुका है, उसकी ग्रोथ आगे चलेगी, इसको कमजोर कैसे किया जाए।
हम्म।
कोई मुल्क नहीं चाहता हमारे साथ
हाँ,
आपकी बातें
का देश आगे।
लेकिन
देशभक्ति की भावना से भरी हुई हैं और इसी से जुड़ा हुआ मेरा सवाल है, कश्मीर से जुड़ता है।
हम्म।
लाल चौक पर जहां कहा जाता था कि तिरंगा लहरा के दिखा दो, जब वहां तिरंगा लहराता है तो मन में क्या भावना आती है?
हम्म। हम्म।
क्या कहा तिरंगा?
जब तिरंगा वहां लहराता है लाल चौक पर तो क्या भावना आती है मन में? क्योंकि उसे लेकर तो चैलेंज किया जाता था कि लाल चौक पर आए कोई तिरंगा लहरा दे।
हाँ, वो कहते हैं ना, मुख में बंदे मातरम, शरीर से चलते हुए खून में बंदे मातरम, खंजरे कातिल कभी भी हमें खत्म कर देना, हमें चीख भी निकलेगी बंदे मातरम बंदे मातरम। एक किसी ने मेरी हाथ की लकीरें देखने वाले ने कहा, कहते बिट्टा तुम्हें मौत नहीं, तुम्हें तिरंगे झंडे और बंदे मातरम की चाहत मारेगी। ये हर फौजी के मन में है जो वहाँ ड्यूटी देता है। आज कश्मीर के हर व्यक्ति के मामले में है।
बिल्कुल।
आप देखिए जब कश्मीर के अंदर बाढ़ आई, क्या नरेंद्र मोदी जी ने देखा ये मुस्लिम है? उन्होंने कहा मानवता है, कश्मीर मेरा हिंदुस्तान का हिस्सा है, अपनी फौज भेजी। अगर फौज ना जाती तो क्या कश्मीर के मेरे भाई बहन बचते?
हम्म।
हमने उनको फूलों की तरह रखा है। अब उसके बीच में शरारती लोग शरारतें करते हैं, अब वो चीज़ें समाप्त हो गई।
हम्म।
पहले की वीडियो देखिए छह साल पहले की, और आज के चैनल में उनका रूप देख लीजिए, कितना बड़ा अंतर है।
लेकिन हाँ। हम्म। हाँ। बिट्टा साहब, एक चीज़ और भी, आतंकवाद का हम जिक्र कर रहे हैं यहाँ पर, तो नहीं लगता कि बाहर से जो आता है आतंकवाद, जिसका दंश हम लगातार झेल रहे हैं, चाहे पाकिस्तान की बात करें, लेकिन कहीं ना कहीं उससे ज़्यादा हमें अपने देश में भी जो घुसपैठिए हैं, जो उन्हें जगह देते हैं, जो उन्हें पनाह देते हैं, अपने यहाँ रखते हैं, यहाँ खिलाते हैं, यहाँ पिलाते हैं, नहीं लगता कि उन लोगों को भी पहचान करने की बहुत सख्त ज़रूरत है?
देखो, इनको तो ये कहना चाहूंगा, दुश्मनों के सितम का खौफ नहीं, अपनों की वफा से डरते हैं। और कवि प्रदीप जी ने
हम्म।
बेशक, बिल्कुल बिल्कुल।
कहा था, कहनी है एक बात यही, इस देश के पहरेदारों से संभल के रहना, अपने घर में छुपे हुए गद्दारों से।
हम्म।
तो हर चीज सरकार, हर चीज नरेंद्र मोदी, हर चीज पुलिस।
हम्म। इन छुपे हुए गद्दारों का इलाज क्या है? हाँ।
क्यों? ms bitta भी है, बगैर वर्दी में आर्मी में हूं, अकेला लगा हूं, पूरे देश में घूमता हूं, स्टूडेंट में जाता हूं, धार्मिक लोगों को जगाने की कोशिश करता हूं।
हम्म। हम्म।
लोग निकलते हैं तो लोग क्यों ना निकले, लोग अपनी जिम्मेदारी क्यों ना करें।
हम्म।
ये हिंदुस्तान हर हिंदुस्तानी का है, हिंदू का है, मुसलमान का है, सिख का, ईसाई का। उसका ये काम नहीं कि यहां से मैं पैसा कमाऊं, यहां मैं कारोबार करूं, यहां करोड़ों कमाऊं और फिर दुबई में मजे लूं, फिर फॉरेन।
हम्म। हम्म।
उसका काम है हिंदुस्तान, जहां हम खाते हैं, जहां हम रहते हैं, जहां जन्म लिया है, ये भारत माँ है।
हम्म।
दुनिया में एक ही देश जिसके आगे लगता है भारत माँ, उसकी सेवा करना भी हमारा कर्तव्य है।
हम्म।
गुजरात में गया, अभी जाता रहता हूं गुजरात के अंदर, हर व्यक्ति के अंदर राष्ट्रभक्ति की भावना है। करोड़ों रुपया मानवता के लिए, शहीदों के लिए और बॉर्डरों के पास जाके बीएसएफ के बाद फाइनेंशियली मदद करते, आपको क्या जरूरत है, वो दूसरी जगह पे क्यों नहीं?
हम्म। हम्म।
मैं कई बार गुजरात जाके कहता हूँ, अरे यार गुजरात बुरा ना मनाना, गुजरात क्या हिंदुस्तान का हिस्सा या कंट्री है अलग?
हम्म, हम्म। जबकि हर हिंदुस्तानी के दिल में ये भावना होनी चाहिए।
हमें हमें भावना है, ये भावना हर व्यक्ति के मन में चाहिए कि ये भारत मेरा है, प्राइम मिनिस्टर नहीं, सरकार नहीं, पुलिस नहीं, मेरी जिम्मेदारी है।
हाँ। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
जैसे गुजरात के लोगों के अंदर ये जिम्मेदारी, मैं लोगों में रहता हूं। मैं एक छोटी सी बात, एक कार्यक्रम में मुझे बुलाया गया गुजरात में, और रात का कार्यक्रम था, लड़के लड़कियां थे वहां, कल्चर के ऊपर था, वहां की संस्कृति के ऊपर।
सही बात। हाँ। हम्म। हम्म।
जैसे मैं गया अंदर शोर मच रहा था, मैं कहा गलत जगह पे आ गया मैं, मेरा काम नहीं, मेरा काम राष्ट्र के लिए है।
हम्म।
कहते नहीं साहब एक बार आओ। जैसे मंच पे पैर रखा सूरत के अंदर, वंदे मातरम भारत माता की जय बोलूं, नौजवान वंदे मातरम, और बोलते बोलते आधा घंटा लग गया, बोला भी बहुत थोड़ा, और देखते देखते तिरंगे झंडे घरों से आ गए रात को 10-11 बजे।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या किसी और जगह पे ऐसा देखेंगे आप?
नहीं, बिल्कुल।
हमें सीखना चाहिए, हमें हमें किसी को गलत कहना, अरे ये बेकार है कहना, कुछ सीख, जहां अच्छा है वो सीखना चाहिए।
हम्म।
ये आज का भारत है।
बिट्टा साहब, ऐसा ही एक और सवाल जो दर्शकों की तरफ से आया है और उस अगले सवाल को हम स्क्रीन पर रखने जा रहे हैं।
और अगर हम्म।
ऐसा एक मुद्दा जो करीब करीब खत्म हो चुका था, खालिस्तान का मुद्दा, लेकिन उससे इतने जोर शोर से कुछ लोग देश के अंदर और देश के बाहर उठाने की कोशिश कर रहे हैं। ये खालिस्तान वाली समस्या देश के लिए क्या फिर से चुनौती बन रही है?
देखो जी, देखो एक बात मेरी सुनो, ये जो बम्बों से शरीर टूटा हुआ ना, इस शरीर में लोहा है, शरीर उसका बाहर नहीं जितना लोहा है मेरे शरीर में बम्बों से। एक वो तो सवाल पूछने वाले हिंदुस्तान भारतीयों को मैं कह देना चाहता हूँ, ये टूटे हुए शरीर से खालिस्तान न कभी बना था, न कभी बनेगा, न कभी बनने देंगे। बनेगा तो गंदी हनेरी की तरह, पहले की तरह जख्मी शरीर बम्बों से बिट्टे के टूटे हुए शरीर से निकल जाएगा, हमारी लाशों से निकल जाएगा। हिंदुस्तान एक था, एक रहेगा, प्रथम राष्ट्र था, वो रहेगा। पहले तो लोगों को ये बता देना चाहता हूँ। अब मुझे एक चीज बताइए, जब तिरंगे झंडे को यूके एम्बेसी से उतार के पैरों में रोदा जाता है, जब भगत सिंह को आतंकवादी कहा जाता है, सबने कह दिया, शहादत देने वालों ने, चंद्रशेखर आजाद हो, मंगल पांडे हो, इत्तेफाकुल्ला खां हो, जलियांवाला, कि हमारी सबकी रूह भगत सिंह के अंदर है, यही अमर रहेगा, सबकी रूह उसी में चलेगी।
हम्म
आंध्रा चले जाओ, कर्नाटका चले, हर गांव में भगत सिंह को, पाकिस्तान दुश्मन देश में भगत सिंह को, उसको पंजाब के लोग कह रहे हैं आतंकवादी और भारत मां को गाली, और कहते हैं मूत पीना मुर्दाबाद।
हम्म।
मैं इनको चैलेंज करके, मैं कहा गाय का मूत मैं पीता हूं, वो मेरा अमृत है, मैं पीता हूं। अब मुझे एक चीज बताइए, हिंदू बोले फिरका प्रस्त,
हम्म।
हिंदू बोले आरएसएस, हिंदू बोले बीजेपी, हिंदू बोले तो दंगे कराने वाला, सरदार बोले कोई ना। वाई हम भारतीय हैं। अरे कनाडा के अंदर तिरंगे झंडे को फुटबॉल बना के रोदा जाता है और भारत मां को गाली दी जाती है।
हम्म।
अक्षरधाम मंदिर के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर, यूके के अंदर, कनाडा के अंदर मंदिरों के ऊपर गंदे नारे लिखे जाते हैं, महात्मा गांधी की स्टैचू को तोड़ा जाता है। सरदार क्यों ना बोले? मेरा सवाल जवाब दीजिए, क्या हम भारतीय नहीं है?
सही बात।
मेरा सवाल का जवाब है, सरदार क्यों ना बोले? तिरंगा झंडा सरदार का भी है, तिरंगा झंडा मुसलमान का है, तिरंगा झंडा हिंदू का, तिरंगा झंडा ईसाई का भी है। फिर सिख कौम से आवाज ना उठे, हिंदू आवाज दे तो, तो फिरका परस्त, तू तो नफरत फैलाता रहे, तुम्हारी ऐसी की सैसी चंद खालिस्तानियों, ये तिरंगे झंडे की रक्षा के लिए हमारे भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव, मंगल पांडे, इत्तेफाकुल्ला खां और उसके बाद जगजीत सिंह अरोड़ा आर्मी चीफ इकहत्तर की जंग फतेह की, और Arjan Singh air marshal China Pakistan कामते थे। अभी धनोआ सर्जिकल ऑपरेशन किया, सिख कौम के ऊपर लोग मान करती है और इस पगड़ी के आगे पूरी दुनिया सिर झुकाती है। हरमंदर साहब में आप चले जाओ, चार दरवाजे हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, और उसमें 20% सिख भाई और 80% हिंदू भाई, और कौमों के लोग मुस्लिम भी आके नमस्तक करते हैं, और तुम चंद लोग हमारी पगड़ी को दाग लगाते हो।
इस समस्या का इलाज क्या है? हाँ।
सिख समाज से क्यों ना आवाज उठे?
हम्म।
बम का गोला ए के फोर्टी सेवन एक ही है, ना मोदी जी की जरूरत, ना सरकार की, ना गोली की, ना बम की, ना पकड़ने की।
हम्म।
जिस दिन हर गुरुद्वारा साहब के अंदर ये आवाज उठे, मेरे भाई बहन बेटियां पिता प्रेस को बुला करके हम खालिस्तान नहीं चाहते, हमारे गुरुओं ने, हमारे गुरु तेग बहादुर हिंद की चादर मानवता की रक्षा के लिए, मजलूमों के लिए, हिंदू के लिए, मुसलमान के लिए, सिख के लिए, ईसाई के लिए चांदनी चौक में अपने शीश को निछावर किया।
हम्म। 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 हम्म।
उनके साहबजादों का भी दिन नरेंद्र मोदी जी ने वीर बाल दिवस मनाया।
हम्म।
हमारा भारत सबका भारत।
ठीक। हम्म।
कौन थे पटना साहब? गुरु गोविंद सिंह पटना साहब, आखिरी स्थान नांदेड़ था महाराष्ट्र। गुरु नानक जी जी के चरण कच्छ बॉर्डर पे, उनके चरण, उनकी खड़ाएं, उनके साहबजादों की, पूरा हिंदुस्तान हमारा, पांच प्यारे पूरे हिंदुस्तान के।
हम्म।
यूपी के, उड़ीसा के, बंगाल के, अरे कौन सी चंद खालिस्तान की बात करने वाले, इनको जवाब कौन देगा?
हम्म, बिल्कुल। अब हम्म
गुरुद्वारे में उठे, प्रेस को कहें हम भारतीय हैं, हम पाकिस्तान के टुकड़ों पे पलने वाले खालिस्तानियों के खिलाफ हैं।
हम्म
बस चार शब्द, तीन शब्द जिस दिन कह देंगे ना, मैं आपको दावे से कहता हूं कि उसके बाद खालिस्तान की आवाज नहीं उठेगी, गोली बम की पर बोलेगा कोई नहीं, चुप।
हम्म बिल्कुल, हाँ, एकजुटता हमें दिखानी होगी, ये मैसेज हमें देना होगा।
अच्छा मुझे कई कहते अरे सारे तो ऐसे नहीं है, मेरे कई सवाल जैसे आपने सारे तो आप पूछेंगे मेरे से, सारे तो ऐसे नहीं, चुप रहना भी गुनाह है।
हाँ, हम्म हाँ,
अरे तेरे तिरंगे झंडे का अपमान हो जाए, भगत सिंह को गाली दी जाए और हमारे अंदर से एक दर्द भी ना हो, चुप रहना भी गुनाह है, हमारी पगड़ी पे दाग है।
हम्म सही बात। खामोशी कई बार सामने वाले की चीज का समर्थन कर जाती है कि आप जो कर रहे हैं सही है इसलिए हम चुप हैं।
बिल्कुल आपने सही कहा, मैं भी तो बोलता हूं।
बिल्कुल, हाँ, गलत को गलत कहना सीखे, इसलिए कहा गया है कि हम्म हम्म
अब मुझे कहे आप पूछे, आप पहले आप मेरे से, मैं कई बार जाता हूँ प्रेस में, आप पूछो भाई मुझे क्या मैं भारतीय हूँ, आप मुझे क्या कहेंगे, पहले भारतीय समझते हो या सरदार? कहने भारतीय, यही मेरी पहचान लोगों ने दी है।
हम्म पहचान यही होनी चाहिए, सही बात।
अगर मेरे से पूछे मैं कहूँगा सरदार बाद में, पहले भारतीय।
नहीं, बिल्कुल
मेरे गुरु हिंदुस्तान में थे और मेरे गुरु को यूके अमेरिका में थोड़ा, मेरे गुरु साहबान यहाँ थे, उनका भारत है।
सही बात, चलिए बिल्कुल।
ये तो उन्होंने अपने कानून बना लिए बदमाशों ने। छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम करने के बाद, उन्नीस हजार हिंदू भाइयों को मारने के बाद, इनकी प्यास अभी भी नहीं बुझी, अभी भी ये खून के प्यासे हैं। खालिस्तान बनाएंगे, तुम्हारी ऐसी की तैसी बनाई थी, फिर बनाएंगे।
लेकिन ये खालिस्तान का समर्थन करने वाला एक शख्स है, आतंकी है।
<laughs> खा
भारत में तो यूएपीए के तहत बाकायदा आतंकी घोषित हुआ। इसे लेकर अगला सवाल हम स्क्रीन पर लेकर आते हैं और उसका नाम है गुरपतवंत पन्नू। आपने सुन लिया होगा नाम, धमकियां देता है
हम्म हम्म
अरे अरे इसकी,
अमेरिका में बैठकर। ये सर सवाल आपके लिए दर्शकों की तरफ से कि अमेरिका ने डबल गेम खेला है पन्नू को लेकर।
अरे मेरी बात अरे मेरी बात सुनो, अरे मेरी बात सुनो, इसको कई बार चैलेंज किया, देखो टीवी पे तो आता है, हर चैनल पे चैलेंज किया, आज यार बहस कर लेते हैं।
हम्म हम्म हम्म
अगर मैं तेरे खालिस्तान के मुद्दे पे हार जाऊं, मैं जब तेरे साथ शामिल हो जाऊंगा चुप हो जाऊंगा, आ खालिस्तान पे मुद्दे पे बात करें।
हम्म
अरे कहाँ था खालिस्तान, कहाँ था हिंदुस्तान, काबुल कंधार तक उनके थे महाराजा रणजीत सिंह, उनकी फौजों के जरनैल थे हरि सिंह नलवा। माएँ कहती थी काबुल कंधार में, अरे नलुआ आ गया बच्चा सो जा, वो तो महाराजा रणजीत सिंह। अरे तेरे पन्नू महाराजा रणजीत सिंह के स्टैचू के टुकड़े अभी पाकिस्तान में कर दिए गए। अरे ननकाना साहब के अंदर हमारी ग्रंथी की बेटी को अगवा कर दिया गया। अरे ननकाना साहब के अंदर जूते लेके कुछ लोग एक्टर चले गए शूटिंग के लिए। अरे करतारपुर साहब जो नरेंद्र मोदी जी ने खोला, अरे पन्नू वहां पे कल्चर प्रोग्राम करा दिया गया। अरे काबुल कंधार के अंदर गुरु ग्रंथ साहब विराजमान, गोलियां चला दी। अरे कश्मीर के अंदर पैंतालीस सिखों का कत्लेआम। अरे कहां था पन्नू?
अरे हिंदुस्तान को तुमने धर्मशाला समझ लिया, ये आज का हिंदुस्तान है, ये आज का भारत है।
हम्म। तो महज गीदड़ भपकी तो देते हैं वो, गीदड़ भपकी देने वाले निडर लोगों का सामना करने थोड़े ही नहीं आएंगे।
नहीं, उसका फिर एक ही सवाल का जवाब, जिस दिन हिंदुस्तान का मेरा सिख समुदाय, मेरे भाई, मेरे पिता समान गुरुद्वारा साहब के अंदर प्रेस के सामने कह देंगे ये पाकिस्तान के टुकड़ों पे पलने वाले, इनकी गलतियों से चौरासी के दंगे हुए, इनकी गलतियों से ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, इनकी गलतियों से छत्तीस हजार लोग मारे गए, इनकी गलतियों से हमारी पगड़ी इन्होंने लहू लुहान की, हम ऐसा नहीं होने देंगे।
हाँ बिल्कुल। हम्म
सरकार को कहें हम देश के साथ, भारत के बड़े बम गोली एटम की तरह चलेगा, दोबारा आवाज आ जाएगी, पकड़ लेना मेरे मेरे से लिख लो ये बात।
अमेरिका के रोल को आप कैसे देख रहे हैं? डबल गेम की जो बात आ रही, जो मेरे सहयोगी विशाल ने ये सवाल पूछा आपसे, क्या डबल गेम जो है अमेरिका खेल रहा है?
नहीं, मैं मैं आपको बताऊं, अमेरिका नरेंद्र मोदी जी ने बिल्कुल ठीक कर दिया था।
हाँ। हम्म।
पहले भी जो राष्ट्रपति रहे नरेंद्र मोदी जी के साथ सबके बड़े अच्छे संबंध रहे।
हाँ।
पिछले चार साल के अंदर जो हिंदुस्तान ने, नरेंद्र मोदी जी की मेहनत ने, उनकी टीम की मेहनत ने जो मेहनत की है, हिंदुस्तान की ग्रोथ पूरी दुनिया में चली गई, हिंदुस्तान का नाम पूरी दुनिया में ऊंचा हो गया।
हम्म।
कहाँ हिंदुस्तान अपना सोना गिरवी रख रहा था नरसिम्हा राव जी के टाइम पे जब मनमोहन सिंह जी को लाए, कहाँ हिंदुस्तान इतनी बड़ी सुपर पावर बन चुका है, विश्व गुरु बनता जा रहा है हिंदुस्तान। अब चाइना कैसे बर्दाश्त करेगा, अमेरिका कैसे बर्दाश्त करेगा, दुश्मन देश पाकिस्तान कैसे बर्दाश्त करेगा, रशिया हमारा दोस्त था और कैसे बर्दाश्त करेंगे कि एक ऐसा कंट्री जो कभी सोने की चिड़िया थी, जिनके ऊपर हमने कब्जे करके उसको कमजोर कर दिया, आज हिंदुस्तान फिर सोने की चिड़िया बन, बनते जा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अमेरिका डबल गेम क्यों नहीं खेलेगा?
हम्म।
दुनिया, हर दुनिया में हर देश कहता है कि दूसरा देश हमारे अंडर रहे। मुझे बताइए, क्या हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री जी ने चाहे नवाज शरीफ को मिलने गए पाकिस्तान के अंदर, क्या जब दीनानगर पठानकोट की घटना हुई उसके बाद पाकिस्तान से दोस्ती की?
हम्म।
रशिया यूक्रेन की लड़ाई के अंदर अपना पूरा योगदान दिया, इजराइल की लड़ाई के अंदर पूरा अपना योग, आज हिंदुस्तान की दखलंदाजी है।
हम्म।
कहाँ हिंदुस्तान कर्जाई हो चुका था, कहाँ हिंदुस्तान का इतना बड़ा इतिहास, और हिंदुस्तान ने अंदर के मसलों को हल किया।
हम्म।
पाकिस्तान ने अंदर के मसलों को हल करने की बजाय आतंकवाद को बढ़ावा दिया।
ठीक है। हाँ। हम्म।
हिंदुस्तान ने आतंक, हिंदुस्तान ने अंदर अंदर के जो रोज झगड़े, दंगे, फसाद, गोली, उसको समाप्त किया।
हम्म। बिल्कुल। तो कुल मिलाकर के कोई चाहे कितना भी गेम खेले, डबल गेम खेले या वो अपना ट्रिपल गेम खेले, इससे भी जुड़ा एक सवाल है क्योंकि हमारी जांच एजेंसियां जो है वो बहुत ज़्यादा सतर्क हैं आज के दौर में।
तीन सौ सत्तर धारा। जी
इससे अगला जुड़ा सवाल आपके टीवी स्क्रीन पर ये जो जनता जानना चाहती है आपसे, वो ये कि एनआईए ने तैंतालीस खालिस्तानियों की सूची जो है वो तैयार की है, क्या उनके ऊपर स्ट्राइक होने वाली है, ये जनता जानना चाहती है।
देखो जी, दो बातें मैं सिख कौम के ऊपर मैं कहना चाहूँगा।
हम्म।
हिंदुस्तान दुनिया इस पगड़ी के आगे, हरमंदर साहब सिख कौम के आगे नमस्कार करती है।
हाँ।
ये कहते हैं दो परसेंट में दो परसेंट हम तो पूरी दुनिया में हैं, इज्जत बनाना हमारा काम है।
हमारे गुरु साहिबानों ने बहुत कुर्बानियां दी हैं, छोटे छोटे साहबजादों को नींव में चलवा दिया गया। गुरु गोबिंद सिंह जी के चार साहब साहबजादों को जंग में शहीद होना पड़ा। गुरु तेग बहादुर हिंद की चादर, बहुत बड़ी जंग, बहुत बड़ी लड़ाई है। आपने देखा होगा जब 26 जनवरी को किसान आंदोलन में किसान दिल्ली में आए, एक तरफ नरेंद्र मोदी जी राष्ट्रपति जी के साथ तिरंगा झंडा लहरा रहे हैं और एक तरफ तिरंगे झंडे का अपमान देख रहे हैं एक किलो डेढ़ किलोमीटर में। लोग समझने लग गए और पाकिस्तान भी पीएम डर गए और खालिस्तानी भी समझने लग गए हमने कब्जा कर लिया।
हम्म।
और पाकिस्तान में न्यूज़ चल गई कि हिंदुस्तान में लाल किला में अगर तिरंगे झंडे के ऊपर हमला कर दिया तो तिरंगा हम खालिस्तानियों का कब्जा होगा। नहीं, नरेंद्र मोदी जी ने ये आदेश दिया होगा जवानों को गोली खा ले देना, पैलों पे रोलते रोल जाना, धक्के खा लेना, लाठियां खा लेना, पर मेरी सिख कौम के ऊपर गोली ना चले, कुछ ना चले।
हम्म।
उसकी उसका इन्होंने शराफत का गलत फैसला ले लिया, उनकी शराफत को गलत समझा।
हम्म।
हमारे सिख कौम के आगे हर पूरी दुनिया सिर झुकाती है। सर्जिकल ऑपरेशन क्या इनको जानते हैं क्या? ये ये पीठ पे वार करते हैं।
हम्म।
मैं चैलेंज करता हूँ रोज इनको, अभी पंजाब में अभी चैलेंज करके आओ मेरे से बहस करो। अब ये वहां कहते हैं कि जिन्होंने छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम किया उन सारे आतंकवादियों को छोड़ दो, जिन्होंने चीफ मिनिस्टर सरदार बेअंत सिंह को मारा बम्बों से उनको छोड़ दो, जिसको दिल्ली में पांच रायसीना रोड पे मेरे साथ पैंतीस लोग जवान और पब्लिक शहीद हुई उनको छोड़ दो। और पार्लियामेंट में अभी अमित शाह जी ने बयान दिया, कहते वो आदमी गलती मानने को तैयार नहीं, मैं कैसे छोड़ दूं। अब उसके ऊपर चर्चा होगी।
हम्म।
हम अमित, पहले इंदिरा गांधी मारी, अमित शाह को मार देंगे, पहले इंदिरा गांधी मारी, अब नरेंद्र मोदी को मार देंगे। अब बिट्टा बोलता, मेरे कहने का मतलब ये भारत है, ये धर्मशाला नहीं, ये आज का भारत है।
हम्म।
मैं फिर कहूं, सारी बातों का एक इलाज सुनने वालों को मैं कह देता हूं, पूरे देश में, पंजाब में ना आवाज उठे डर के कारण, पूरे देश में, चाहे गुजरात हो, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे यूपी हो, जिस दिन गुरुद्वारा साहब के अंदर से ये आवाज उठेगी, हम खालिस्तान नहीं चाहते, हम भारतीय हैं, हमारे गुरुओं ने जहां जन्म लिया है उनका स्थान ये है, हमें देश को तोड़ने वालों के खिलाफ हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
पर तीन चीजें कहने में अगर तकलीफ है बहन जी, भाई साहब, अगर तकलीफ है तो फिर मैं समझूंगा, फिर मैं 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 अपने देश के साथ, अपनी पगड़ी के साथ धोखा कर रहा हूं।
हम्म।
मुझे बताइए किसने को नहीं, मुझे बीजेपी के लीडर ले लो सरदार कई, मुझे बोलो को खुल के बोला, मैं सवाल करता हूं उनको, ये पूछ लीजिए आप कितने मंदिरों में गए, पूछ लीजिए, पूछ लीजिए।
बिल्कुल, सबसे पहले तो हम भारतीय हैं, इंडियन हैं।
अरे यार ऐसे नहीं होता, मेरे से पूछो तू कहां कहां गया, मैं नहीं गया, मेरे भगवान ने गया। नौ ग्रह, ग्यारह ज्योतिर्लिंग, चार धाम, हजारों ऐसे मंदिर स्थान है जिनकी दीवारें अगर देखोगे तो पता लगता है इसका लाखों साल पुराना इतिहास है। पैंतीस हजार करोड़ देवी देवताओं का देश, उसका मजाक उड़ाते हैं पंजाब में, यूट्यूब चैनल पे मजाक उड़ाते हैं, कोई जवाब देने वाला नहीं।
हम्म।
ये नहीं, ये नहीं होता मैं सरदार हूं, गुरुद्वारे तो तू आएगा पर मंदिर जाएगा तेरे पास सवाल उठेगा तो आ रही है ऐसी की तैसी।
इसी चीज को तो फायदा फिर दूसरे उठा के ले जाते हैं। हाँ। हम्म।
मैं जाता हूं, आप चैलेंज करता हूं कि मंदिर, मंदिर को कहें जे मूर्ति पूजा है, वाह भाई वाह, बोले शंकर मूर्ति पूजा, हनुमान जी मूर्ति पूजा, राम जी मूर्ति पूजा, ज्योतिर्लिंग मूर्ति पूजा। आओ पंजाब में बोलते आओ बाहर आके बोलो, आओ मेरे से बात करो, आओ मैं तुम्हारे जवाब देता हूं। याद रखना, डबल पॉलिसी आपने कहा, अमेरिका की बात में हम हिंदुस्तान में गए, डबल पॉलिसी नहीं चलेगी ना।
हम्म।
सरदार का मतलब भारतीय हिंदुस्तानी, कमाल है यार। आप बीजेपी में सरदार हो तो हो, पर पर आपका बोलना खुल के भी जरूरी है।
सही बात है। हाँ। हम्म।
ये नहीं किसी ने जगराते पे बुलाया हो यहां टकारे अरे सिख नाराज, ऐसा नहीं।
हम्म।
ये अपनी पहचान भारतीय बना, मेरी पहचान है ना, मैं मेरी नहीं, मेरे लोगों ने पहचान दी है, बिट्टा पहचान नहीं है। मेरी पहचान क्या है?
हम्म।
भारतीय।
बिल्कुल।
जाओ, जिसने गोलियां चलानियां चला दो, मार दो। जब जाऊंगा ना तो कुछ लोगों को देख के जाऊंगा। मैं आज एक और चीज कहूं, मैंने मैं कई बार कहता हूं यार बम्बो गोलियों से कभी जाना है, वैसे भी जा सकता हूं।
हम्म।
मेरे मन में एक विचार आया, मैं कहा यार बम्बो गोलियों से भी चला गया, अगर पंजाब में मेरी डेड बॉडी गई तो ये गाली ही निकालेंगे, इनके अंदर गंध है, चंद लोगों में भरा हुआ।
हम्म। हम्म।
और मैंने कह दिया, मैं कहा अगर बम्बो गोलियों से मौत आए, आधा हिस्सा सौराष्ट्र में टुकड़ों का ले जाना, आधा छत्रपति शिवाजी महाराज के साहबजादे संभाजी महाराज के चरणों में ले जाना, पंजाब में मत लेके जाना।
अरे नहीं नहीं, शुभ शुभ बोलिए सर, आप जैसे वीर जवान की बहुत ज़रूरत है, सच्चे देशभक्त की हमारे देश को बहुत ज़रूरत है।
मतलब मेरा, मैं मैं ये दुखी होके कह रहा हूं, मैं दुखी होके कह रहा हूं। कारण ये है,
आपसे बात करते हैं जोश आता है, जज्बात आते हैं, और जितने लोग अभी सुन रहे हैं हमारी ऑडियंस भी आपको इसलिए सुनना पसंद करते हैं।
नहीं जोश नहीं बहन जी, बहन जी वो नहीं मैं कह रहा, बहन जी वो नहीं मैं कह रहा, सवाल क्या आज नहीं तो कल जाना है।
<laughs> हाँ नहीं वो ठीक है।
मुझे पता कि मेरे जाने के बाद ये चंद लोग गाली देंगे, पर मुझे इतना पता पूरी दुनिया में बैठा हुआ हिंदू मुसलमान सिख ईसाई जो सच्चा भारत से प्यार करता है उसकी ब्लेसिंग जरूर मेरे साथ होगी।
हम्म।
कह दो मुझे कौम का गदार, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैंने कोई ऐसा काम नहीं किया। हमारे गुरुओं ने कश्मीरी पंडितों की रक्षा के लिए अपने शीश को निछावर किया, मैं उनकी सोच पे चला। तुमने मारे हिंदू भाई, उन्नीस हजार हिंदू भाई, मैंने किसी को मारा नहीं, मैंने अपने हजारों दोस्तों का खून निकाल निकाल के बोतलें ब्लड बैंक में रखता था। आज गोलियां चलेंगी जो चले जाएंगे, जो बच जाएंगे उनको खून देते। ये मैंने कर्म किया, मैंने मारा ही नहीं किसी को। अगर कोई सोचता मैंने आतंक, मैंने नहीं किसी को मारा, मैंने मानवता की रक्षा की। अगर मानवता की रक्षा के लिए, और अगर मेरे जाने के बाद मुझे गाली गलौज करोगे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं यहां जाऊंगा ही नहीं, मुझे लेके जाएंगे सौराष्ट्र या छत्रपति शिवाजी महाराज की धरती पर।
हम्म। हम्म।
बिट्टा साहब, हमारे देश का एक बड़ा खूबसूरत सा हिस्सा है मणिपुर, और उसी से जुड़ा हुआ हमारा अगला सवाल भी स्क्रीन पर लेकर आते हैं।
हाँ,
पिछले छह महीने से भी ज्यादा समय हो गया है, मणिपुर की स्थिति खराब है, हिंसा वहां पर हो रही है और चीन और पाकिस्तान का गठजोड़ वहां पर भी दिखाई देता है, क्योंकि बाहरी ताकतें हैं जो चाहती हैं कि भारत के किसी भी हिस्से में हालात खराब किए जा सकते हैं तो पूरी ताकत लगा दी जाए।
मैं बताऊं, कश्मीर ठीक हुआ? बहन जी ने चलो थोड़ा सा कहा भी, थोड़ा सा हल्का तो चलती है बात, कश्मीर ठीक हुआ, पहले की स्थिति तो नहीं है।
हम्म
फॉरेनर जा रहे हैं, टूरिस्ट जा रहे हैं, मुझे लोग आके बताते, वहाँ के बिजनेसमैन है, वहाँ मुस्लिम भाई बताते कि हम कितने खुश हैं, नरेंद्र मोदी को घर में बैठे दुआएं देती, खुल के ना बोले। अब उन्होंने दोबारा पकड़ लिया ये पंजाब बॉर्डर एरिया, ये बिल्कुल थोड़ा सा हिस्सा है, बॉर्डर एरिया पकड़ लिया और वहाँ से नार्को टेररिज्म फैलाना शुरू कर दिया। हथियार भेज रहे ड्रोन के, रोज़ ड्रोन के जरिए हथियार आते और हमारी युवा पीढ़ी सब विदेशों में बच्चों बच्चों को भेज दिए, एक दिन पंजाब खाली हो जाएगा। और पंजाब का टेररिज्म भी पाकिस्तान लाया था। पहले राजनीतिक लोग भिंडरांवाले को लेके आए कि हम सदा, देखो कि लोगों ने किताबें पढ़ी, बहुत पढ़ी है। मेरा घर कहाँ है, ये नीचे आपका ऑफिस है, ये हरमंदर साहब है, ये मेरी पुराना घर हवेली है, है ना, मैंने हर चीज़ आंखों से देखी है। एक सत्ता और कुर्सी हासिल करने के लिए भिंडरांवाले को तैयार किया। जब वो दिल्ली आया, मीडिया ने इतना उठा दिया, बंदूक ये वो, अपने आप से निकल गया और पाकिस्तान ने पकड़ लिया। और खालिस्तान की क्या हुआ, छत्तीस हज़ार बेगुनाहों का कत्लेआम हुआ। उसके बाद इंदिरा गांधी मारी गई, फिर चौरासी के दंगे भी हुए, फिर ब्लू स्टार ऑपरेशन भी हुआ। गलती इतनी सी, हम सदा कुर्सी प्राप्त करेंगे, तो पीछे पाकिस्तान था।
हम्म
यही चीज़ अब उन्होंने मणिपुर में थोड़ी सी आग लगी, वो पकड़ ली। इसके पीछे अकेला आज पाकिस्तान नहीं है, इस पर भी दूसरे देश हैं, चाइना भी है, कोई और कंट्री मिला हो, मैं कह नहीं सकता, पर मैं आपको गारंटी से कह सकता हूं। जैसे आपने नरेंद्र मोदी जी की गारंटी की बात की, मैं कोई बीजेपी में नहीं हूं, मैं उनके साथ नहीं हूं, पर मैं ये कह सकता हूं नरेंद्र मोदी जी के होते हुए ये गारंटी है इस भारत की, इस मुल्क की सरहद को कोई छू नहीं सकता, इस मुल्क की सरहद की निगहबान है आंखें।
हम्म
आज उस भारत खड़ा है। कितने सालों का गाना आंखें पिक्चर का आज बोल रहा हूं, क्यों बोल रहा हूं? नरेंद्र मोदी जी की सुरक्षा व्यवस्था को, राष्ट्रवाद को देके मैं बोल रहा हूं।
बिल्कुल, चलिए अब आते हैं आखिरी सवाल पर, क्योंकि जनता आपसे कई सवाल इतने ढेर सारे थे, हमें उसका सिलेक्शन करना भी मुश्किल हो गया कि आपसे चाहते थे वो जवाब। आखिरी सवाल जो है हमारे ऑडियंस का, वो स्क्रीन पर लेकर के आइए प्लीज़। हाँ, तो आखिरी सवाल ये है कि भारत ने जिस तरह चीन को गलवान में पटक कर मारा, क्या वो भारत की बदलती तस्वीर है? क्योंकि पहले भी हम देखते थे छूते नहीं थे आपस में, क्योंकि दोस्ती निभाई जाती थी, लेकिन अब इस वक्त नहीं। अब इस वक्त अगर भारत को कोई टच करेगा, छुएगा, तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा।
पहले तो मैं उसका जवाब पाकिस्तान को दिया था, फिर दे देते हैं। हमारे जवान भी घर से मौत का कफन बांध के, हे पाक तेरा ख्वाब एक नज़ारा ही रहेगा, तू किस्मत का मारा है मारा ही रहेगा, तेरे हर सवाल का जवाब करारा ही रहेगा।
हम्म हाँ,
कश्मीर हमारा है और ऑक्यूपाइड कश्मीर भी हमारा रहेगा।
हमारा ही रहेगा।
ये आज का भारत है।
हम्म
ये आज का भारत है जनाब। जहां तक चाइना की बात की, एक था पंजाब का वो योद्धा गुरतेज सिंह, वहां बंदूक नहीं, कृपान नहीं, चाइना हिंदुस्तान के किसी फौजी के पास नहीं हो सकती। कृपान निकली, कहा बोले सोने यार, और 25 चाइनों के टुकड़े टुकड़े कर दिए। ये वो आज का भारत है। और चाइना की हिम्मत हुई भारत से पंगा लेने की, भारत अड़ा रहा, आधा इंच जमीन का हिस्सा नहीं जाने देंगे। और जिस छप्पन इंच की छाती का मजाक उड़ाते थे ना, छप्पन इंच की छाती, वो छप्पन इंच की छाती जब जंग की तैयारी होती है तो चाइना के बॉर्डर पे खड़ी हो जाती है और सामने चाइना का जवान ऐसे होता है और छप्पन इंच की छाती नरेंद्र मोदी ऐसे खड़ा हो जाता है और इशारा करता, पहली अगर गोली चलेगी ये छप्पन इंच की छाती का सीना पार करके मेरे जवान की तरफ जाएगी। अरे भारत माता तो बहुत दूर है, उसके ऊपर तो कंकर भी नहीं लगेगी। ये आज का भारत है। बता दिया कि नहीं बता दिया? टुकड़े टुकड़े किए कि नहीं चाइना के? क्या क्या चाइना ने पाकिस्तान या चाइना ने हिंदुस्तान के साथ टक्कर की बात की, जंग की बात की, उसका जवाब दिया भी, भारत माता को आंच नहीं आ सकती। और जवान और नरेंद्र मोदी यही कहते, तेरा वैभव अमर रहे मां, हम दिन चार रहे ना
बिल्कुल, तभी
जो फ्री हैंड दिया गया है सेना को, जो फ्री हैंड दिया गया है सेना को, बड़े लंबे समय से ये मांग थी कि इस तरीके की खुली छूट मिले, सेना अपने फैसले खुद ले सके।
रहे। हाँ? देखो जी, आने वाले आने वाली नस्लें सवाल पूछेंगी, आने वाली नस्लें जब किताबें पढ़ेंगी, इतिहास पहले के खूनी इतिहास को पढ़ेंगी, लाखों शहादतों को पढ़ेंगी। दिवाली के दिनों के अंदर दिल्ली के अंदर सरोजनी नगर में ब्लास्ट, बच्चों के लिए माँ बाप खिलौने लेते, मिठाई लेने जाते, वापस नहीं पहुंचते। इतिहास पूछेगी जब छब्बीस ग्यारह की घटना का इतिहास पूछेगी, जब ट्रेनों में ब्लास्ट होते हैं, माँ बाप बच्चों के लिए पैसे कमाने जा, जाते, रोटी कमाने जाते हैं। और आज छः साल के अंदर मुझे बताइए, कोई छब्बीस ग्यारह की घटना, कोई पार्लियामेंट की घटना, कोई जयपुर के एक दिन के अंदर 120 लोगों का मारे जाना, अरे पाकिस्तान को पता, अरे पाकिस्तान याद रखना, अगर एक हरकत करेगा उसका जवाब हिंदुस्तान ठोक के देगा। और यही कहना चाहूंगा पाकिस्तान को, सदियों से कश्मीर है मेरा, अब भी मुझसे दूर नहीं, तुम मांग रहे कश्मीर, मुझे उसकी मिट्टी देनी मंजूर नहीं। बीवी बच्चों से बढ़कर कश्मीर तो मेरी जानू है, मत करना धमाके की बात, भारत का हर एक पत्थर परवानू। ये हमारा जवान और हमारा हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री ये बात कहता है।
यही तो बात है आपकी जो रोंगटे खड़े कर देती है, इसलिए लोग आपको सुनना पसंद करते हैं।
नहीं नहीं,
और हकीकत भी है कि आज का भारत वो भारत है जो घर में घुसकर मारकर लौटकर सही सलामत वापस आने का दम रखता है। इसी वजह से कहते हैं कि देखिए छेड़िए मत, छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं।
अरे अरे सर्जिकल ऑपरेशन, सर्जिकल ऑपरेशन हुआ, पंद्रह मिनट के अंदर लोग सोए रहे, प्राइम मिनिस्टर जागते रहे, अजीत डोभाल जागते रहे, और पंद्रह मिनट में प्लेन जाते हैं और जवान कैंप तबाह करके पाँच सौ आतंकवादियों को मार के जिंदा शहीद की तरफ वापस आ जाते।
हाँ हम्म
ये आज का भारत इजराइल की पॉलिसी पे भारत चल चुका है।
बिल्कुल। हम्म।
हम नहीं कहते कनाडा में, अमेरिका, यूके में किसने किसको मारा, हम नहीं कहते कि पाकिस्तान में मजहर हो कि किसने मारा, हम नहीं कहते दाऊद इब्राहिम को किसने, हम नहीं कहते।
हम्म।
पर आज का भारत इजराइल की तरह खड़ा हो चुका है। अगर हमारे देश की तरफ आंख उठा के देखा, ठोक के जवाब देंगे, एक चलेगी सौ चलाएंगे। और आज आज कश्मीर में बॉर्डरों पे चलती एक चलती सौ चलाते। आज जो आपने सवाल पूछा, आज किसी को पूछने की ज़रूरत नहीं। आप जवान को कह दिया अगर तुम्हें लगे ठोक दो तो ठोकते, और उसका जवाब यही है कि आज हिंदुस्तान आतंकवाद से मुक्त होता जा रहा है।
हम्म।
आने वाले दिनों में सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक जैसा कोई और बड़ा ऑपरेशन देखते हैं क्या? क्योंकि अभी पाकिस्तान का पक्का इलाज हुआ नहीं है।
नहीं नहीं, अभी देखो ये बड़ी पॉलिसियाँ होती हैं, बड़ा सोचना पड़ता है, पूरी दुनिया सिस्टम है। पर मैं आपको एक बता दूं, अगर पाकिस्तान, मैं सरकार में नहीं हूं, पर मुझे ये पता था कि जब तीन सौ सत्तर धारा हटी, हम किसी चैनल में थे और मैंने हालात को देख के कह दिया था कि सर्जिकल ऑपरेशन भी होगा और तीन सौ सत्तर धारा भी हटेगी। मैंने हालात को देख के कह दिया था। जिस दिन पाकिस्तान ने कहीं हमें छेड़ दिया, याद रखना, मैं इतना कह दूं, हम जंग जुंग तो नहीं करेंगे, ऑक्यूपाई कश्मीर हमारे पास होगा। पाकिस्तान ने एक गलती की थी सर्जिकल ऑपरेशन की, एक गलती की थी सर्जिकल ऑपरेशन का, यहाँ पे पुलवामा के अंदर हमने सर्जिकल ऑपरेशन किया और उसके बदले में जवानों की शहादत ने तीन सौ सत्तर धारा हटाई। अगर पाकिस्तान ने दोबारा ऐसी हरकत की और पाकिस्तान को कह देते तेरा ऑक्यूपाई कश्मीर बड़े प्यार से हम अपने अंदर ले लेंगे, तुम्हें कुछ नहीं छेड़ेंगे, तुम्हें किसी आवाम को कुछ नहीं कहेंगे, किसी भाई बहन को कुछ नहीं कहेंगे, वो हम ऐसे ले लेंगे प्यार से। पर मुझे लगता है हिंदुस्तान इन चीज़ों में नहीं पड़ता, पर पाकिस्तान ने छेड़ा तो हम उसको छोड़ेंगे।
हम्म।
नरेंद्र मोदी यही कहते हैं, हम छेड़ते नहीं, छोड़े तो हम छोड़ते नहीं।
बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल, तो छेड़िए मत, और अगर आप छेड़ेंगे तो फिर हम आपको छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि जैसे कि आपने कहा, उस शेर को मैं फिर से दोहराती हूँ कि उस मुल्क की सरहद को कोई छू नहीं सकता जिस मुल्क की सरहद की निगहबान है आंखें।
बस।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, इतना कीमती वक्त देने के लिए और हमारे ऑडियंस के सवालों के जवाब देने के लिए।
वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम।
और यही
Thank
Thank you so much sir.
शुभकामना है कि जिस तरह प्रथम राष्ट्र की नारे को आप बुलंद करते हैं, इसी मजबूती के साथ उसे बुलंद करते रहें।
बस हमारे नरेंद्र मोदी जी की उम्र लंबी हो बस।
<laughs> बहुत बहुत शुक्रिया सर, Thank you, नमस्कार।
बहुत।
वंदे मातरम, thank you.